Hello everyone, welcome to my YouTube channel Fav Education. आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं parts of speech की। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो अगर आप सब हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता रहे, क्योंकि मैं अपने चैनल पर इसी तरह की वीडियो लाता रहता हूं। चलिए शुरू करते हैं। Parts of speech. Parts of speech है क्या और कितने टाइप के होते हैं, तो सबसे पहले इनको जानना बहुत ज़रूरी है। पहला है noun, दूसरा है मतलब टोटल एट टाइप से parts of speech हैं जिनको मैंने अपने लिस्ट में डाला है। Noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, conjunction and interjection. तो आज हम लोग इन सारे Verb को बहुत ही प्रॉपरली समझेंगे और एक एक चीज को प्रॉपर से समझेंगे कि noun क्या होता है, pronoun क्या होता है, Adverb क्या होता है, adjective क्या होता है, तो सारी चीजों को प्रॉपर समझेंगे। पहला पॉइंट है noun, कि noun क्या होता है। noun की डिफिनेशन है a word that names a person, place, things और आइडिया। एग्जाम्पल है सचिन, भावनगर, लैपटॉप, ब्यूटी, डेमोक्रेसी। तो ये सारे क्या है, noun है। देखिए मैंने इसीलिए इमेज लगा के भी आप लोगों को बताया है कि noun ये हो ये होते हैं, इनको noun कहा जाता है। कोई भी पर्सन है noun हो गया, कोई भी आपका प्लेस है, ऑब्जेक्ट है, noun हो गया, एनिमल्स है, noun हो गया। अब आगे चलते हैं, टाइप्स ऑफ नाउन्स। नाउन्स कितने प्रकार के होते हैं, तो total eight types of noun होते हैं। पहला है कंक्रीट नाउन्स, जिसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, common noun and proper noun. इसका एग्जांपल है car, dog, Richard, London, et cetera. दूसरे नंबर पे आता है एब्स्ट्रैक्ट noun. तीसरे नंबर पे आता है काउंटेबल एंड अनकाउंटेबल नाउन्स। चौथे नंबर पे कलेक्टिव नाउन्स। पांचवें नंबर पे कंपाउंड नाउन्स और छठवां है पॉसेसिव नाउन्स। सातवां है रेगुलर और रेगुलर प्लूरल नाउन्स। आठवां है इरेगुलर प्लूरल नाउन्स। तो अब noun की जब मैं एक अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा तो उसमें आपको इन सारे प्रोनाउंस की डिफिनेशन, जितने भी टाइप्स ऑफ noun है उनकी डिफिनेशन के साथ, उनके एग्जाम्पल के साथ आप सबको समझाऊंगा। अभी बात चल रही parts of speech की, अगर मैं एक एक टॉपिक को एक्सप्लेन करने लगूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अभी सिर्फ parts of speech पे बात कर रहे हैं कि parts of speech कितने प्रकार के होते हैं, उनके क्या क्या प्रकार हैं। तो इस तरह से एक छोटी वीडियो में इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ।
दूसरा है Verb. Verb की डिफिनेशन होती है a word that express action, being or condition. Definition क्या है? A word that expresses action, being or condition. मतलब Verb को हिंदी में बोलते हैं क्रिया। Verb वो वर्ड होता है, सेंटेंस में हम उन वर्ड को Verb बोलते हैं जो वर्ड क्या शो करे, या तो कोई एक्शन शो करे, कोई एक्सप्रेशन शो करे, कोई कंडीशन शो करे। जैसे यहाँ पे भी देखिए इमेज से आप लोगों को क्लियर समझ में आ रहा होगा, पेंट, कोई काम कर रहा है, किसी के द्वारा पेंट करने का काम किया जा रहा है, तो ये पेंट जो है Verb है। कुक, किसी के द्वारा खाना बनाने का काम किया जा रहा है। राइड, साइकिल चलाने का काम किया जा रहा है, कोई लिख रहा है, कोई डांस कर रहा है, तो इस तरह के Verb को, इस तरह के वर्ड को हम क्या बोलते हैं? Verb बोलते हैं। अब Verb के भी दो तीन प्रकार है। पहला है मेन Verb और दूसरा होता है ऑक्सिलरी Verb. ऑक्सिलरी Verb को हम हेल्पिंग Verb भी बोलते हैं, लेकिन मेन Verb को दो से पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। पहला रेगुलर Verb, दूसरा है इर्रेगुलर Verb. तो जब Verb की भी एक पर्टिकुलर वीडियो आएगी उसमें आप लोगों को प्रॉपर Verb के बारे में समझाया जाएगा, क्योंकि Verb एक बहुत बड़ा टॉपिक है। Verb के साथ Verb की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है, सेकेंड फॉर्म क्या होती है, थर्ड फॉर्म क्या होती है, हेल्पिंग Verb को किस तरह से सेंटेंस में यूज किया जाता है, तो वो सारी चीज भी जानेंगे। इसीलिए आपसे फिर कह रहा हूँ कि अभी तक आप सबने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि ये जो पूरी part of speech की सीरीज आने वाली है, इन इस ग्रामर की सीरीज को आप लोग बिल्कुल भी मिस नहीं करने पाए और प्रॉपर वीडियो को देखिए तो आप लोगों को ग्रामर बिल्कुल basic से समझ में आने लगेगा। adjective, adjective क्या होता है? A word that modify और एड्स मीनिंग या फिर describe a noun और अ pronoun. adjective उस तरह के वर्ड होते हैं जो आपका मॉडिफाई करते हैं नाउन्स और प्रोनाउंस में, या कुछ उनको मतलब एक तरह से डिस्क्राइब करते हैं, कुछ चेंजेस करते हैं या उसमें कुछ ऐड करते हैं। एग्जाम्पल से आप समझेंगे तो बहुत अच्छा समझ में आएगा। कोल्ड मिल्क, मिल्क क्या है? Noun है। कोल्ड मिल्क, ठंडा दूध। अब ये ठंडा दूध जो है, दूध के आगे जो उसको डिस्क्राइब किया गया है कि दूध की क्वालिटी क्या है, ठंडा है, तो ये कोल्ड वर्ड जो है, कोल्ड वर्ड जो है ये है adjective. अगर हॉट मिल्क होता तो हॉट adjective होता, स्वीट गम, गम का मतलब क्या होता है? नॉर्मल गम, आप कोई भी चॉकलेट, टॉफी, चिंगम उठा लेते हैं, नॉर्मल गम। अब उसको डिस्क्राइब किया गया है sweet gum, salty gum, sour gum. तो खट्टा, मीठा, नमकीन, जो गम की क्वालिटी को डिस्क्राइब किया गया, उसकी मीनिंग में ऐड किया गया, उसको मॉडिफाई किया गया, वो चीज क्या है आपका, वो वर्ड adjective कहलाता है। फैन, अब फैन तो पंखा हो गया, हैंड वाला fan, ceiling fan, stand fan, table fan, wall fan. तो फैन के आगे ये जितने सारे वर्ड मैंने यूज किए, सीलिंग, स्टैंड, वॉल, हैंड, ये सब क्या हुए? adjective वर्ड हुए। ये फैन की क्वालिटी को बता, क्वालिटी क्या मतलब फैन की डिस्क्राइब कर रहा है कि किस तरह का फैन है, ये क्वालिटी नहीं बता रहा, फैन को डिस्क्राइब कर रहा है कि किस तरह का फैन है। Loud rocket, shiny boots, big boat. Boat के डिस्क्राइब कर रहा है कि छोटी बोट है या बड़ी बोट है। आगे चलते हैं। अब adjective को भी सिक्स पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला होता है डिस्क्रिप्टिव adjective, दूसरा होता है डिस्ट्रीब्यूटिव adjective, तीसरा होता है quantitative adjective, interrogative adjective, demonstrative adjective और possessive adjective. Possessive adjective. Adverb, adverb क्या होता है? अ वर्ड्स that modify या फिर ऐड मीनिंग्स और describe a verb, an adjective और अनदर Verb. यानी Adverb क्या होता है? जो Verb की Verb की जो मीनिंग होती है उसकी मीनिंग में कुछ मॉडिफाई करे, मॉडिफिकेशन करे या कोई दूसरी मीनिंग ऐड करे या फिर उसको डिस्क्राइब करे, तो उस वर्ड को Adverb कहते हैं। अब देखिए आप लोगों को बीच में कंफ्यूजन होगा, इसलिए हम थोड़ा सा एक बार फिर से adjective को रिपीट कर देते हैं। adjective noun and pronoun में मॉडिफिकेशन डिस्क्राइब को दिखाता है कि उसके noun एंड pronoun में क्या मॉडिफिकेशन किए गए हैं, उसके मीनिंग में क्या नई मीनिंग ऐड की गई है और क्या डिस्क्राइब कर रहा है। वो noun और pronoun के साथ जो उस काम को करता है उसको हम क्या बोलते हैं? adjective. Verb के साथ उसी सेम काम को करने वाला क्या कहलाता है? Adverb कहलाता है।
तो adverb girls runs quickly, this is a very sweet mango, this is a very sweet mango. अब स्वीट क्या है? Verb है। वेरी, इसने स्वीट, देखिए अगर मैंगो होता तो मैंगो noun हो जाता, अब मैंगो के आगे स्वीट लगा है, ये adjective है। अगर मैंगो के आगे स्वीट लगा है तो ये वर्ड adjective का काम करेगा, लेकिन स्वीट ऐसे Verb है तो वेरी स्वीट, तो वेरी आपका क्या हो गया? Adverb हो गया। गर्ल्स रन्स क्विकली, रन क्या है? Verb है, तो रन्स क्विकली बहुत तेज दौड़ रही है, क्विकली फास्ट दौड़ रही है, तो क्विकली क्या हो गया? Adverb हो गया। Adverb हो या adjective हो, ये जरूरी नहीं है कि वर्ड के आगे ही लगे, वर्ड के बाद में भी लग के अगर जो आपका Verb है उसकी मीनिंग में कोई दूसरा वर्ड, Verb के वर्ड की मीनिंग में कोई दूसरा वर्ड अगर उसके मीनिंग को चेंज कर रहा है या उसको डिस्क्राइब कर रहा है तो वो वर्ड Adverb कहलाता है। हमने क्या बताया? कोई भी ऐसा वर्ड, कोई भी ऐसा वर्ड जो Verb की मीनिंग को चेंज कर रहा हो, उसको डिस्क्राइब कर रहा हो या उसकी मीनिंग में मॉडिफिकेशन कर रहा हो, तो उस वर्ड को हम लोग Adverb बोलते हैं। Peter reads quite clearly. An adverb is a word which modifies the meaning of a verb, an adjective or another adverb. Types of adverbs. Adverbs कितने टाइप्स के होते हैं उनके कुछ examples लिखे हुए हैं, तो इसको अभी नॉर्मली एज अ वीडियो समझ लेते हैं। जब प्रॉपर Adverb पे वीडियो आएगी तो ये भी आप लोगों को एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन के साथ समझाया जाएगा कि Adverb की छोटी छोटी चीजें, क्या चीज Adverb है, कैसे Adverb बनाया जाता है। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे आने वाली वीडियो को जरूर देखिए। अब टाइप्स ऑफ Adverbs क्या है? Adverbs of frequency, adverbs of manner. Adverbs of frequency क्या है? Always, sometimes, often, usually, frequently, rarely, hardly, ever, never, generally, E T C. मतलब ये आपका कोई काम ऐसा आप जो करते हैं उसमें ये आपकी फ्रीक्वेंसी को बताता है कि किसी काम को आप रेगुलर कर रहे हैं ऑलवेज, या कभी कभी करते हैं, या जब दिल कर लिया तब कर लिए, या रेयर केस में कभी कर लिए। तो adverb of frequency, she normally eats three meals a day, I usually buy all my vegetables at the market. ये इसके एग्जाम्पल हो गए। Adverbs of manner, adverbs of manner में किस तरह के वर्ड आते हैं? Cheerful, efficiently, painfully, carefully, slowly, badly, easily. Adverbs of time क्या है? Now, yesterday, soon, later, yet. इस तरह के वर्ब, इस तरह के वर्ड क्या होते हैं? एडवर्ब्स ऑफ टाइम को डिस्क्राइब करते हैं। एडवर्ब्स ऑफ प्लेसेस क्या है? Adverbs of place, off, above, abroad, far, on, away. इस तरह के वर्ड एडवर्ब्स ऑफ प्लेस को डिस्क्राइब करते हैं। एडवर्ब्स ऑफ डिग्री क्या है? Quite, too, entirely, very, extremely, rather, almost. ये एडवर्ब्स ऑफ डिग्री को शो करते हैं। Adverbs of evaluation, clearly, fairly, frankly, ये एडवर्ब्स ऑफ इवैल्यूएशन को क्रिएट कर शो करते हैं। कंजक्टिव वर्ड्स क्या होते हैं? कंजक्टिव एडवर्ब्स क्या होते हैं? अकॉर्डिंगली, बिसाइड्स, इक्वली, फर्दर, ये क्या शो करते हैं? कंजक्टिव एडवर्ब्स को शो करते हैं। अब pronoun क्या होता है? A word that substitute for a noun. Noun का सब्स्टिट्यूट pronoun कहलाता है। यानी कोई चीज noun है और उस पे हम उस चीज को नाम न लेके उसको किसी दूसरे तरह से शो करें तो वो क्या है? pronoun कहलाता है। जैसे आपके सामने कोई बंदा खड़ा है अमित नाम का, अब आप उसका नाम अमित से ना बुलाइए, किसी दूसरे को आप बता रहे हैं वो अमित है, तो अमित के लिए वो का यूज किया गया। वो वो की इंग्लिश होती है ही, तो ही क्या है? noun की जगह पे यूज किया गया है, noun के लिए यूज किया गया है। ही क्या हुआ हमारा? pronoun हो गया। She pronoun हो गया। तो देखिए इंग्लिश के प्रोनाउंस के कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ही, she, it. अब आई सिंगल है, यू दोनों एक दूसरे को यू बोल सकते हैं, आपको कोई बोलेगा यू, आप किसी और को यू बोल सकते हैं। यू का मतलब होता है तुम। ही वो, शी वो। ही का यूज लड़कों के लिए किया जाता है और शी का यूज लड़कियों के लिए किया जाता है। It, we, you, दे। अब देखिए he, she, you, we, they, ये सारे प्रोनाउंस हैं।
Types of pronouns, pronouns कितने प्रकार के होते हैं? टेन प्रकार के प्रोनाउंस हैं। Personal pronoun, emphatic pronoun, reflexive pronoun, demonstrative pronoun, distributive pronoun, relative pronoun, exclamatory pronoun, possessive pronoun, interrogative pronoun and indefinite pronoun. Preposition क्या होता है? देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है प्रीपोजिशन। आप लोग कंफ्यूज noun pronoun में नहीं होते, noun pronoun आप लोगों को आता रहता है, फिर आप लोग आके किसमें Verb भी आप लोग जानते रहते हैं। आप लोग थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं adjective एंड Adverb में, तो उसको भी हमने क्लियर कर दिया कि adjective जो noun और pronoun की मीनिंग में चेंजेस करे वो adjective होता है, और जो Verb की मीनिंग को चेंज करे वो Adverb होता है। अब लेकिन जब सेंटेंस हम लोग डेली यूज में बोलने के लिए या इंग्लिश स्पीकिंग में यूज करने के लिए, Spoken English को अच्छी करने के लिए, अपने ग्रामेटिकल एरर को हटाने के लिए जब हम लोग इंग्लिश बोलते हैं तो सबसे मिस्टेक, जो बड़ी मिस्टेक होती है वो प्रीपोजिशन के वजह से ही होती है। सबसे ज्यादा हम लोगों को कंफ्यूजन यही होता है कि प्रीपोजिशन का यूज करें कहाँ पे। तो इसको बहुत ध्यान से समझिए। प्रीपोजिशन की डेफिनेशन होती है a word that show relationship between its object and some other word in the sentence. A word that show relationship between its object and some other words in the sentence. Preposition वो होता है जो ऑब्जेक्ट और किसी दूसरे वर्ड के बीच के रिलेशन को बताता है। जैसे अभी आप इस पिक्चर में देखेंगे तो यहाँ पे दो दो ऑब्जेक्ट, हर उस पे एक प्रीपोजिशन के साथ दो दो ऑब्जेक्ट दिख रहे हैं, क्योंकि हैं तो सभी ऑब्जेक्ट, सिर्फ एक ट्री और ये लड़का जो बॉय बना हुआ है यही noun है, बाकी table, dog, box, banana, book, तो ये लिविंग को छोड़ के नॉन लिविंग जितने भी चीजें हैं ये सब ऑब्जेक्ट में आ जाते हैं। तो सब दो दो ऑब्जेक्ट हैं। तो अब ये जो दोनों ऑब्जेक्ट के बीच के रिलेशन को बताता है वो क्या होता है? प्रीपोजिशन। और प्रीपोजिशन का यूज कैसे किया जाता है सबसे इंपॉर्टेंट है ये। आप लोग ये भी समझ जाते हैं कि in, under, on, in between, in front of, ये सब है प्रीपोजिशन, लेकिन इनका यूज कैसे किया जाता है सबसे इंपॉर्टेंट इसको समझिए। अगर देखिए बनाना जो है बॉक्स के अंदर है तो इन, कैट या डॉग टेबल के नीचे है या कोई चीज टेबल के नीचे है तो अंडर। टेबल के ऊपर है कोई चीज, वो बुक हो सकती है, मोबाइल हो सकती है, जग हो सकता है, अदर चीजें हो सकती है, तो ऑन। दो बॉक्स के बीच या किसी दो चीजों के बीच में अगर कोई चीज रखी हुई, जैसे देखिए दो बॉक्स के बीच यहाँ पे बनाना रखा हुआ है तो इन बिटवीन। आप किसी बिल्डिंग के सामने, किसी पेड़ के सामने, किसी ऐसे ऑब्जेक्ट के सामने खड़े हैं तो इन फ्रंट ऑफ, ऐसे यूज किया जाता है। अभी इसकी भी एक पर्टिकुलर वीडियो आएगी, उसको भी आप लोग देखिएगा तो प्रीपोजिशन को और अच्छे से समझ पाएंगे। कंजक्शन, कंजंक्शन क्या होता है? A word that join words, phrase और क्लॉसेस। एक ऐसा वर्ड जो दो वर्ड को जोड़ता है, दो फ्रेज को जोड़ता है या फिर दो क्लॉसेस को जोड़ता है। Conjunction are joining words, they join words or sentences. या तो दो वर्ड को जोड़ के एक नया वर्ड बना देता है या दो सेंटेंस को जोड़ के एक नया सेंटेंस बना देता है। तो इस तरह के वर्ड को हम क्या कहते हैं? कंजंक्शन। जैसे yet, so, but, or, because, for and nor. हम और तुम बाहर चले, यहां हम और तुम, हमको और तुमको को जोड़ने के बीच में और का यूज हुआ, ये एंड हो गया। मैं बाहर जाता लेकिन उसके पहले कुछ काम याद आ गया, लेकिन की इंग्लिश होती बट। पहला सेंटेंस है मैं बाहर जाता, बीच में लेकिन से हमने अगले सेंटेंस को जोड़ा, उसके पहले कुछ काम याद आ गया। तो जब दो वर्ड्स को या दो सेंटेंस को जोड़ने वाले वर्ड क्या कहलाते हैं? कंजंक्शन। तीन टाइप्स के कंजंक्शन होते हैं। The three types of conjunction are, पहला कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन, इसके एग्जांपल है for, and, neither, but और यस या फिर सो। दूसरा subordinating conjunction, after, although, unless, because, in order, since, if, that. तीसरा है कोरिलेटिव कंजंक्शन, एग्जांपल क्या है इसका? Not only but also, not only but also, neither nor, though, yet. तो ये क्या है? कंजंक्शन है। interjection क्या होता है? A word that show surprise or sudden feeling. कोई ऐसा वर्ड जो आपको सरप्राइज को शो करता हो या आपकी फीलिंग को शो करता हो, वो वर्ड interjection कहलाता है।
कोई भी ऐसा वर्ड जो आपके सरप्राइज को या आपकी फीलिंग को शो करता है वो वर्ड क्या कहलाता है? interjection कहलाता है। For example hurray, bravo, hey, oh, ouch. तो ये वर्ड क्या है? interjection कहलाते हैं। ये interjection के और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, yahoo, ah, tusk tusk, hi, well. तो ये बहुत सारे interjection हैं, इनको भी आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। अब आपके नॉलेज के लिए है एक होमवर्क सेंटेंस मैं दे रहा हूं, आप अपनी नॉलेज को चेक कीजिएगा कि ये जो मैंने वीडियो में अभी आपको parts of speech बताया है, इसको डिस्क्राइब करने के लिए कि मैं अपनी जो noun, pronoun या जो इतने भी parts of speech है उनकी एक पर्टिकुलर वीडियो जब बनाऊं तो ये मेरे रेफरेंस के लिए आप लोग जब इस क्वेश्चंस का आंसर हमें कमेंट में देंगे तो मैं उस लेवल पे पर्टिकुलर एक एक वीडियो को उस तरह से और अच्छे से समझाने की कोशिश करूंगा कि आप लोग किस लेवल तक parts of speech को समझ पाए हैं। यहाँ पे देखिए एक सेंटेंस दे रखा है, working with your partner, identify parts of speech in the following sentences. पहला है India will be defeated in cricket by South Africa. दूसरा है Shahrukh Khan is the legendary actor of India. Third है they both are my brothers and they study in my school. Fourth है bravo you sang on the stage very efficiently. इन चारों सेंटेंस में क्या क्या वर्ड जो है parts of speech के हैं, किसमें कौन सा parts of speech हुआ है, ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि जब मैं आपके जो parts of kinds of parts of speech की एक एक पार्ट की एक्सप्लेनेशन वाली वीडियो बनाऊं तो मैं आप लोगों के इस कमेंट को ध्यान में रखते हुए बनाऊं कि आप लोग किस लेवल तक parts of speech को समझ पाए हैं और मुझे और किस लेवल तक समझाने की ज़रूरत है। तो अगेन वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अगेन सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली मेंबर्स के साथ शेयर कीजिए। हो सकता है उन लोगों को भी इस वीडियो की ज़रूरत हो। और basic से आप सब हमारे चैनल पर इंग्लिश ग्रामर की लर्निंग वीडियोस देख सकते हैं, समझ सकते हैं। इंग्लिश से रिलेटेड, इंग्लिश ग्रामर से रिलेटेड आप सबको कोई भी वीडियो चाहिए तो आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। वहाँ पे आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि इस टॉपिक पे भी वीडियो बना दीजिए, तो उस टॉपिक पे भी बहुत जल्द वीडियो आ जाएगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही।